दोस्तों, इस वीडियो में कुछ इम्पोर्टेंट डिस्कशन करने वाले हैं GST से रिलेटेड, GST काउंसिल मीटिंग से रिलेटेड, GST रिवोकेशन से रिलेटेड और GST AMNESTY स्कीम से रिलेटेड। तो चलिए वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। दोस्तों, GST काउंसिल मीटिंग एक्सपेक्ट की जा रही है, या तो अगस्त एंड तक हो जाएगी या फिर सितंबर फर्स्ट वीक में होगी। तो यही जो अभी न्यूज़ निकल करके आ रही है GST काउंसिल मीटिंग के से रिलेटेड कि कभी ये मीटिंग हो सकती है, फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में हो सकती है या लास्ट वीक ऑफ अगस्त में हो सकती है। लेकिन दोस्तों, GST काउंसिल मीटिंग के अंदर जो मेन एजेंडा जो अभी तक शेयर किया गया है, जो भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, जो न्यूज़ चैनल्स शेयर कर रहे हैं एजेंडा, उस एजेंडे में कहीं भी GST रिवोकेशन का अभी तक जिक्र नहीं हुआ है। हालांकि ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि GST रिवोकेशन से रिलेटेड कोई इम्पोर्टेंट डिसीज़न GST काउंसिल मीटिंग में लिया जाएगा, क्योंकि पहले भी ये न्यूज़ शेयर हुई थी कि मिनिस्ट्री इस तरह का डिसीज़न लेने की सोच रही है और उम्मीद लगाई जा रही थी कि जल्दी ही कोई नोटिफिकेशन, सर्कुलर या प्रेस रिलीज़ निकाल के जो रिवोकेशन है, जो फैब 21 से पहले जो GST रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो चुके हैं, उनके रिवोकेशन का से रिलेटेड कोई रिलीफ अनाउंस होगा। लेकिन अभी तक इस तरह का कोई भी रिलीफ अनाउंस नहीं हुआ है। उम्मीद लगाई जा रही है या तो काउंसिल मीटिंग से पहले या फिर काउंसिल मीटिंग के अंदर इससे रिलेटेड इम्पॉर्टेंट डिसीज़न लिया जा सकता है। सभी वेट कर रहे हैं। लास्ट वन ईयर के अंदर जो डेटा शो हुआ था कि लास्ट वन ईयर के अंदर more than 50% GST registration non filing of return की वजह से कैंसिल हुए थे और अब GST AMNESTY स्कीम आप लेकर के आए हो, AMNESTY स्कीम एक्टिव है और अभी तक आपने रिवोकेशन का चांस अगर नहीं दिया है नॉन फाइलर्स को, तो वो इस AMNESTY स्कीम का जो बेनिफिट है वो नहीं मिल पाएगा जिस तरीके से ये बेनिफिट मिलना चाहिए। अब सवाल यहाँ पे ये आता है कि अगस्त एंड होने वाला है, AMNESTY स्कीम आपकी एंड होने वाली है और अब अगर आप रिवोकेशन लेकर के आते हो या जैसा कि जो सुनने में आ रहा है कि GST काउंसिल मीटिंग के अंदर रिवोकेशन की न्यूज़ आपको रिवोकेशन रिलीफ से रिलेटेड न्यूज़ मिल सकती है, तो उस समय जो ये AMNESTY स्कीम का बेनिफिट है वो उन सभी को नहीं मिल पाएगा जिनके रजिस्ट्रेशन रिवोक होंगे। तो ऐसे में क्या ये जो AMNESTY स्कीम है इसको एक्सटेंड किया जाएगा या उनके लिए कोई फर्दर रिलीफ निकाला जाएगा? तो ये बहुत ही बड़ा डिस्कशन है। अभी तक इससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ नहीं आई है कि वो किस तरीके से बेनिफिट लेंगे या क्या AMNESTY स्कीम एक्सटेंड होगी। तो ये सभी चीज़ें अभी क्वेश्चनेबल बनी हुई हैं। हालांकि रिवोकेशन से रिलेटेड तो डिसीज़न लिया जाना चाहिए, जो कि न्यूज़ भी थी कि रिवोकेशन से रिलेटेड डिसीज़न लिया जा सकता है।
इसके अलावा जो हम एक्सपेक्ट करते हैं रिप्रेजेंटेशंस जो गई हुई हैं सोलह चार को लेकर के, ITC को लेकर के रिलीफ जो एक्सपेक्ट किया जा रहा है, इस तरह का कोई भी रिलीफ अभी तक नहीं न्यूज़ आई है कि इस तरह का कोई रिलीफ एक्सपेक्टेड नहीं है कि हमें मिलेगा। मेन अभी रिवोकेशन जो इम्पोर्टेंट है वो मिल सकता है। AMNESTY स्कीम ऑलरेडी आपको मिल चुकी है और जिनका जो है काफ़ी सारे टैक्स पेयर्स इसका I hope benefit भी ले चुके हैं। तो ये इम्पोर्टेंट अभी रिवोकेशन से रिलेटेड अपडेट था, क्योंकि डेली बेसिस पर रिक्वेस्ट जा रही हैं, डेली काफ़ी सारे एफर्ट्स किए जा रहे हैं रिवोकेशन से रिलेटेड। तो अभी तक की जो आखिरी उम्मीद हमारे पास बची है वो बची है GST काउंसिल मीटिंग। तो दोस्तों इस चीज़ को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए ताकि काउंसिल मीटिंग के अंदर, हालांकि काउंसिल मीटिंग से पहले ही ये रिलीफ मिल जाना चाहिए, लेकिन फिर भी काउंसिल मीटिंग ही एक आखिरी अब उम्मीद बची है। तो इस मुद्दे को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा। Thank you for watching.